Welcome back to my channel, this is N F creative. तो आज मैं सिंपली glitch effect, आज फोटोशॉप में जैसा ही मैंने glitch effect का फोटो डाला था वैसा ही हम लोग प्रीमियर में तो वीडियो एडिटिंग भी सेम तरीके से कर सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ डिफरेंट वे है। मैं प्रीमियर प्रो में जैसे प्रीमियर प्रो में डालते हैं मैं वो सिखाने वाला हूँ, without any without buying any effects, without using effects also effect. लोग विदाउट इफेक्ट इफेक्ट यूज नहीं करके भी हम लोग कर सकते हैं। सो सिंपली हम लोग मैं एक इंपोर्ट कर रहा हूँ फाइल, उसके बाद फाइल को हम लोग ड्रैग एंड डाउन करते हैं। चाहे तो ऑडियो भी रख सकते हैं, नहीं भी रख सकते, चूज कर लीजिए आपको कौन सा फोटो में यूज करना है। तो सिंपली इसमें टाइम कोड मैटर नहीं करता। तो सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं एक वर्कआउट का सीन है। तो मैं यहाँ से इसको कट कर देता हूँ, सी सी प्रेस करते हुए कीबोर्ड में मैं इसको कट कर रहा हूँ और इतना ही ले रहा हूँ। मैं दिखाता हूँ इसको कैसे ग्ला इफेक्ट डालना है। तो सिंपली इसको हम लोग पहले अनलिंक कर लेते हैं। वीडियो को अनलिंक करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है, दो दो एक एक फ्रेम में आपको कट करना है। एक फ्रेम यहाँ पे कट किया मैंने, एक फ्रेम यहाँ पे, और फिर से मैं यहाँ पे जा रहा हूँ दूसरा फ्रेम पे, तो वहाँ पे भी कट कर रहा हूँ और थोड़ा सा आगे जाके यहाँ पे भी कट कर रहा हूँ। आप चाहे तो बहुत इतना लंबा तक वीडियो को glitch effect देना चाहते हैं। मैं सजेस्ट करता हूँ कि ज़्यादा glitch effect नहीं डालना। कभी कभी वीडियो एडिटिंग मतलब आप सॉन्ग एडिटिंग, वीडियो डांसिंग का है तो उसमें डाल सकते हो। नेक्स्ट स्टेप हम लोग को कॉपी लेंगे लेयर को, सिंपली आल्ट प्रेस करते हुए। कॉपी होने के बाद आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, इफेक्ट कंट्रोल में जाना है और इसका ओपासिटी थोड़ा सा कम करना है। Opacity fifty percent fifty five percent कर दीजिए और इसका पोजीशन या फिर साइज स्केल छोटा कर दीजिए। पे देख सकते हैं मैंने स्केल छोटा किया है यहाँ पे, और थोड़ा सा साइड में भी स्लाइड कर देता हूँ एज अ सिंपली देख सकते हैं यहाँ पे। अब मैं इसको ऑन करके दिखाने वाला हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे glitch effect जैसा आ रहा है। और next step simply same step हम लोग फॉलो करने वाले हैं। प्रेस करते हुए कॉपी ले लीजिए, की फ्रेम को ड्रैग करते हुए इसमें जाएंगे और इसमें हम लोग लाइक सिंपली से हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे वैसे ही मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे करना है। तो सिंपली मैं इसका ओपेसिटी फिफ्टी परसेंट कर रहा हूँ और इसमें उस टाइम पे हम लोगों ने स्केल छोटा किया था तो मैं इसका पोजीशन टाइट कर देता हूँ। सिंपली पे देख सकते हैं, ये ऑन करके दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे सिंपली मतलब without colouring black and white, I mean medium medium colour में ये है। सेम नेक्स्ट स्टेप हम लोग क्या करने वाले हैं, थोड़ा सा मैं इसमें ह्यू और सैचुरेशन यूज करके दिखाने वाला हूँ। तो कॉपी ले लीजिए लेयर का और then next step आपको यहाँ पे जाना है और आप लूनोमैटिक कलर, यहाँ पे मेरा प्रीसेट में मैं ओपन करके रखा है लूनोमैटिक कलर, इसमें जाके आप कलर बैलेंसिंग कर लीजिए, कौन सा कलर चाहिए। मैं यहाँ पे जाके कॉन्ट्रास्ट बढ़ा रहा हूँ, कॉन्ट्रास्ट ब्लू कर दे रहा हूँ और इसमें थोड़ा सा shadow like shadow shadow eight percent रख रहा हूँ वाइट किए, रेड एक्चुअली पे मैं जा रहा हूँ, colour curves colour fusion saturation secondary में जा रहा हूँ और मैं इसको यहाँ पे कलर कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आ गया है। तो आपको कौन सा चाहिए, ब्लू भी यूज कर सकते हैं, कोई भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आई ड्रॉप करते हुए देख सकते हैं यहाँ पे ऑलरेडी मैंने ब्लू तो ले रखा ही है, तो रेड रखा ही है। सिंपली फिर से हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ऑपेसिटी कुछ भी नहीं चेंज करेंगे, हम लोग थोड़ा सा स्लाइड कर देते हैं। बहुत ज़्यादा ही हो गया क्योंकि बैकग्राउंड पीछे का दिख रहा है, थोड़ा सा कर देते हैं। और इसमें थोड़ा सा मैं